हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से दिल से स्वागत है मेरे किचन menu n Me में। आज menu n Me kitchen में बनने वाली है एक ऐसी मिठाई जो शायद सबको पसंद होती ही है, और वो है मालपुआ। मगर आपको पता है आज बनने वाले मालपुआ इंस्टेंट बनेंगे, क्योंकि आज मालपुए को हम गुलाब जामुन के प्रीमिक्स से बनाने वाले हैं। वही प्रीमिक्स जो बाज़ार में काफ़ी सारे ब्रांड के अवेलेबल होते हैं। और आप यकीन नहीं करेंगे कि ये बाहर से क्रिस्पी, अंदर से जूसी और बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे कि आप दो की जगह चार आराम से खा जाएंगे। इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं, बस घर में आसानी से मिल जाए ऐसी ही चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। कम से कम सामान में बहुत ही बढ़िया वाले मालपुए तैयार होंगे। तो चलिए फटाफट बनाते हैं गुलाबजामुन प्रीमिक्स से बनने वाले जूसी ऐसे मालपुए। पहले तो बैटर रेडी करेंगे। तो यहाँ मैंने पूरा एक कप भर के गुलाबजामुन प्रीमिक्स लिया है। ये आधा कप है इसलिए ये दो बार ले रही हूँ, मगर पूरा भरिए, दबा कर नहीं, ऐसे ही पूरा एक कप होना चाहिए। ये वही प्रीमिक्स है जो गेट्स, रामदेव, एमटीआर, उत्तम और भी बहुत सी ब्रांड के बाज़ार में मिलते हैं। इसमें मिलाएंगे वन फोर्थ कप सूजी। इससे मालपुए बाहर से क्रिस्पी बनेंगे। वैसे आप मोटी बारीक वाली कोई भी सूजी ले सकते हैं। साथ में बाइंडिंग के लिए दो टेबलस्पून भर के मैदा लिया है। और बैटर रेडी करना है दूध के साथ। ये नॉर्मल टेम्परेचर वाला एक कप दूध है। एक साथ ना मिलाते हुए थोड़ा-थोड़ा मिलाएंगे और लम्स फ्री बैटर रेडी करेंगे। वैसे एक बात बताना भूल गई, प्रीमिक्स को यूज़ करने से पहले एक बार छान लीजिए तो लम्स नहीं बनेंगे। तो है ना एकदम आसान मालपुए के बैटर को बनाना। वैसे आपको पता है बाज़ार में और शादी, रिसेप्शन या छोटे-मोटे फंक्शन में जो मालपुए होते हैं उसका बैटर रबड़ी, मिल्क पाउडर और मैदा मिला के बनाया जाता है। अब इस बैटर को रेस्ट देंगे करीब पंद्रह मिनट का, या फिर जब तक इसकी चाशनी ना बन जाए सिर्फ उतनी देर। इसकी चाशनी बनाना भी बहुत आसान है। एक कप चीनी लेंगे, उसमें मिलाएंगे आधा कप पानी। अब मीडियम फ्लेम पे इसे चलाते रहेंगे। अच्छे कलर के लिए इसमें मिला रही हूँ थोड़े से केसर के रेशे। अगर आप इलायची पसंद करते हैं तो वो भी इस टाइम चाशनी में मिला सकते हैं। तो देखिए केसर की वजह से अच्छा कलर भी आया और हमारी चीनी भी मेल्ट हो गई है। अब यहाँ आधा तार या एक तार ऐसी कोई चाशनी नहीं बनानी, सिर्फ हाथों में लेकर चेक करेंगे तो चिपचिपी लगे, बस उतनी ही गर्म करनी है। अब कभी-कभी चाशनी ठंडी होने के बाद क्रिस्टल बन जाते हैं, तो वो ना हो इसलिए एक छोटी चम्मच नींबू का जूस मिलाएंगे। फ्लेम ऑफ करके साइड में रखें। तब तक मालपुए के लिए घी गरम करने रखते हैं।
आज बनने वाले मालपुए के लिए मैंने घी लिया है। आप तेल भी ले सकते हैं, मगर मालपुए घी में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब जो बैटर हमने रेस्ट के लिए छोड़ा था वो देखिए थोड़ा गाढ़ा हो गया है। इसके मालपुए अच्छे नहीं बनेंगे, इसलिए कंसिस्टेंसी सेट करने के लिए वन फोर्थ कप दूध और मिला रही हूँ। अब एक ही डायरेक्शन में चलाते रहें जब तक ऐसा टेक्सचर ना आ जाए। तो देखिए अभी ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। घी गरम हो गया है, थोड़ा सा बैटर लेकर सीधा घी में ही बिना घुमाए एक ही लाइन में बैटर पोर करना है। इस टाइम फ्लेम मीडियम रखनी होगी। तो देखिए बिना स्प्रेड हुए मालपुआ एकदम गोल बना है। जब साइड से हल्का ब्राउन कलर दिखे तो इसे पलट लीजिए, दूसरी साइड भी थोड़ा पकने दें। तो आप देख सकते हैं हमारा बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट ऐसा मालपुआ रेडी है। मैंने छोटी साइज़ के बनाए हैं, आप बड़ी साइज़ के बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं। बनाने का तरीका सेम है, बस आपको बैटर थोड़ा ज़्यादा लेना होगा। इसे तुरंत ही चाशनी में डिप करेंगे। जैसे जलेबी और बालूशाही बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही दोनों तरफ से पलटकर चाशनी में थोड़ी देर रखें जब तक पूरी चाशनी से कवर ना हो जाए। तो लीजिए हमारे इंस्टेंट प्रीमिक्स से बनने वाले crispy juicy mouth watering malpua ready है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें रबड़ी के साथ। वैसे तो इतना मीठा नहीं खाना चाहिए, पर कभी-कभी तो चलता है। मीठा खाइए ज़रूर, पर अपनी हेल्थ के हिसाब से या अपनी बॉडी को सूट करे उतना ही खाइए। सिर्फ कुछ ही सामान से बनने वाले ये इंस्टेंट मालपुए इतने फटाफट बनने के साथ पहली बार बनाएंगे फिर भी परफेक्ट ही बनेंगे। वैसे भी मालपुआ बनाने में सबसे ज़्यादा परेशानी बैटर बनाने में होती है, मगर इस तरह से मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे तो आपका बैटर बिखरेगा भी नहीं और एकदम गोल मटोल मालपुए बनके तैयार होंगे। मुझे तो कुछ मीठा खाने का बहुत मन हो रहा था तो मैंने झटपट से ये मालपुए बना दिए। आपको भी मन हो रहा हो तो आप भी फटाफट से इसे बनाइए और मुझे कमेंट करिए कि आपको ये मालपुए की रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए, साथ में ही मेरी चैनल menu n Me को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी सभी नई नई रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मैं मेरी सभी रेसिपीज़ फटाफट और आसान तरीके से बन जाए इस तरह से बनाना बताती हूँ ताकि आप भी इसे जल्दी से बना सके। मेरी ये रेसिपी पूरी देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।